नमस्कार, आप देख रहे हैं Caru News. चीन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, लेकिन वो जल्द ही उस स्थिति को खोने वाला है। एक समय था जब मुक्त विश्व के देश चाहते थे कि चीन विदेशी निवेशकों के लिए अपने वित्तीय बाजार खोले और चीन ने मांग का विरोध किया क्योंकि वो अन्य देशों के लिए समान अवसर नहीं बनाना चाहता था। एक समय ऐसा भी था जब विदेशी निवेशकों और बहुराष्ट्रीय कंपनियों को लगा कि चीन में आधार स्थापित करना जरूरी है, लेकिन अब वो दिन जा चुके हैं। ये रिपोर्ट देखिए। अब सीसीपी महासचिव शी जिनपिंग के नेतृत्व में चीजें काफी खराब हो गई हैं। आज के परिदृश्य में निवेशक बड़ी संख्या में चीन से भाग रहे हैं। आज के हालात कल जैसे नहीं हैं। विदेशी कर्मचारी चीन से बाहर भाग रहे हैं। चीन विदेशी प्रतिभाओं के पलायन का अनुभव कर रहा है, जो कम्युनिस्ट राष्ट्र को पंगु बनाने का वादा करता है। आखिर क्यों देश भर की तमाम कंपनियां चीन को छोड़ भाग रही हैं और इसका फायदा भारत को कैसे पहुंचने वाला है? फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार चीन में एक प्रमुख अमेरिकी बिजनेस लॉबी समूह के प्रमुख ने दुनिया के सबसे बड़े उपभोक्ता बाजार से पश्चिमी अधिकारियों के पलायन की चेतावनी दी है, क्योंकि राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कोरोना वायरस नियंत्रण को कड़ा कर दिया है। बाहर निकलने की कोई रणनीति स्पष्ट नहीं होने के कारण अमेरिकी व्यापार जगत के नेताओं ने बीजिंग को चेतावनी भी दी है। चीन के इस रुख के कारण नौकरी छोड़ने वाले व्यवसायियों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। काफी कंपनियों ने चीन के साथ व्यावसायिक रिश्ता भी तोड़ दिया है। मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों का चीन छोड़ने से उसका मैन्युफैक्चरिंग हब का तमगा छिन सकता है। ये चीन के लिए बहुत बड़ा झटका साबित होने वाला है और भारत के लिए बड़ा फायदा। जान लीजिए कि चीन से भारत आने की शुरुआत जर्मनी की फुटवियर कंपनी कासा एवर्स गम्ब के साथ हो चुकी है। वॉन वेलक्स ब्रांड से फुटवियर बनाने वाली ये कंपनी भारत में शुरुआती 110 करोड़ का निवेश कर रही है। ये कंपनी चीन में सालाना 30 लाख फुटवियर का उत्पादन कर रही थी, जो कि अब उत्तर प्रदेश में लगाई गई यूनिट से किया जाएगा। कंपनी मानती है कि भारत दुनिया का अगला मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस होगा। इसके अलावा भारत की फार्मा कंपनियां चीन के विकल्प के तौर पर उभरने के लिए तैयार हो चुकी है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि केमिकल्स और फार्मा दो सेक्टर हैं जहां भारत बड़ी भूमिका निभा सकता है। फिलहाल दुनिया की 750 बिलियन डॉलर की केमिकल इंडस्ट्री में भारत का हिस्सा तीन फीसदी है, जिसके बढ़ने की पूरी संभावना है। भारत में जिन वैश्विक फर्मों ने रुचि दिखाई है, उनमें अमेरिका के मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों टेलीडेने और एम्फेनॉल के निर्माता हैं और जॉनसन एंड जॉनसन जैसे मेडिकल उपकरण निर्माता हैं।
Medtronic PLC और एबट लेबोरेटरीज भी भारत में यूनिट लगाने के लिए बात कर रही हैं। सूत्रों के मुताबिक कम से कम 300 कंपनियाँ mobile, electronics, medical devices, textiles, leather, auto parts और सिंथेटिक फैब्रिक्स सहित कई क्षेत्रों के 550 प्रोडक्ट के लिए भारत में फैक्ट्रियाँ लगाने के लिए सरकार के संपर्क में है। मोदी सरकार कर रही है तैयारी। फार्मा सेक्टर में आ रहे मौकों को देखते हुए ही मोदी सरकार ने मार्च में 1.3 बिलियन डॉलर के इंसेंटिव पैकेज की घोषणा की थी, ताकि दवाओं के उत्पादन के साथ साथ मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पर भी इसे उभारा जा सके। जापान ने कोरोना वायरस महामारी के बाद अपनी कंपनियों को चीन से बाहर उत्पादन में मदद करने के लिए 2.2 बिलियन डॉलर का निवेश किया है। उधर यूरोपीय संघ ने चीन पर अपनी निर्भरता कम करने की शुरुआत कर दी है। इनमें से ज्यादातर देशों की कंपनियों की दिलचस्पी भारत में यूनिट लगाने में है और यही बात ड्रैगन को खाए जा रही है। चीन में सबसे अहम चीज थी लेबर और इंफ्रास्ट्रक्चर। एक तो वहां सस्ती लेबर है, आसानी से मिल जाती है और ऊपर से चीन की कम्युनिस्ट सरकार लेबरों के लिए जो नियम बना देती है उसे सब मानते हैं। ऐसे में कंपनियों को लेबर की तरफ से या लेबर के लिए कोई दिक्कत नहीं होती है। इसके अलावा चीन ने इंफ्रास्ट्रक्चर पर खूब काम किया है। चीन में पोर्ट्स को हाईवे के जरिए तमाम औद्योगिक शहरों से जोड़ा गया है। यही वजह है कि कंपनियाँ चीन में अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने में दिलचस्पी दिखाती थीं, लेकिन कोरोना संकट के बाद स्थिति बदल गई है। बेचैन हो रहा है चीन। कई कंपनियों के चीन छोड़ भारत में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने की खबर आने के बाद चीन भड़क गया है। चीन की कम्युनिस्ट सरकार के mouthpiece Chinese daily Global Times ने बौखलाते हुए लिखना शुरू कर दिया है कि भारत कभी भी चीन का विकल्प नहीं बन सकेगा। वो लिखता है कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर प्रदेश ने चीन में मैन्युफैक्चरिंग करने वाली उन कंपनियों को अपने यहाँ शिफ्ट करने के लिए एक इकोनॉमिक टास्क फोर्स का गठन किया है। लेकिन ये केवल एक सपना है कि कोरोना के कारण आर्थिक दबाव झेल रहे चीन को पछाड़कर भारत दुनिया का अगली फैक्ट्री बन सकता है। ये केवल राष्ट्रवादी सोच और शेखी बघारने से ज्यादा कुछ नहीं। Bureau report, Caru news.